हेलो, आदाब, नमस्ते, सत श्री अकाल, welcome back to my YouTube channel. मैं हूं Pooja Luthra, दिल से स्वागत करती हूं अपनी फैमिली का मेरे चैनल पर। एंड अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो hello, I am Pooja and I create content related to health, beauty, home remedies. तो मेरे चैनल के साथ ज़रूर जुड़िए, मुझे बहुत खुशी होगी अगर आप मेरी फैमिली का हिस्सा बनेंगे। तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को और नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा। वेल, आज हम बात करने वाले हैं हेयर केयर की। हर कोई चाहता है लंबे घने काले बाल पाना और हर कोई चाहता है कि कोई ऐसा मैजिक वॉन्ड मिल जाए कि एक भी बाल, जी हाँ, एक भी बाल हमारे सिर से ना गिरे और बाल लंबे होते जाएं, घने होते जाएं और हमेशा काले रहें। तो इसके लिए क्या ज़रूरत है? ज़रूरत है अच्छे हेयर केयर की, अच्छी हाइजीन हैबिट्स की, अच्छी डाइट की और स्ट्रेस तो आपको बिल्कुल भी नहीं लेना है। I know हम सबकी लाइफ में प्रॉब्लम्स हैं और स्ट्रेस, एंजाइटी ये कभी ना कभी हमें परेशान करते ही हैं, but believe me guys, if you take stress, if you keep on worrying about a certain problem in your life, then this worry makes you suffer the double. इसलिए चिंता, परेशानी, स्ट्रेस बिल्कुल अपनी लाइफ से निकाल दो। आपकी स्किन, आपके बाल अच्छे रहेंगे। साथ ही साथ चिंता करने से, परेशानी करने से ना वैसे भी प्रॉब्लम हल नहीं होने वाली है। हल ढूंढोगे, उसका सॉल्यूशन पे फोकस करोगे तो आप देखोगे कि प्रॉब्लम छोटी होती जा रही है, लेकिन चिंता करोगे, स्ट्रेस करोगे, प्रॉब्लम बड़ी बनती जाएगी, सॉल्यूशन पर ध्यान नहीं जाएगा और साथ ही साथ अपनी स्किन, अपने बाल, अपनी मेंस्ट्रुअल हेल्थ, अपना डाइजेशन, ये सब हम खराब कर लेंगे। तो स्ट्रेस तो बिल्कुल भी नहीं लेना है अगर आप चाहते हो आपकी हेयर हेल्थ अच्छी रहे। वेल, अब बात करते हैं आज के video की। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ ये अमेजिंग सा ब्यूटीफुल सा ऑयल जो कि आपके बालों की जान बचाएगा। रियली अगर बाल <laughs> मरते जा रहे हैं, मतलब हेयर फॉल बहुत ज़्यादा है, टिक ही नहीं रहे हैं स्कैल्प में बाल, और कंघी करते हो, नहाते हो, टावल पर बाल आ जाते हैं, कंघी करते हो तो कंघी में और नहाते हो तो फ्लोर पे बाल ही बाल होते हैं, तो आप आज से ही ये ऑयल लगाना शुरू कर दो। अमेजिंग रिजल्ट्स हैं इसके। फर्स्ट एप्लीकेशन से हेयर फॉल को 30 टू 40% रिड्यूस करता है और ये बहुत लोगों पर मैं ट्राई कर चुकी हूँ। अमेजिंग अमेजिंग रिजल्ट देता है ये ऑयल। हेयर फॉल तो पक्का जाएगा आपका और hairgrowth अच्छी होगी, बालों का कालापन लंबे समय तक बरकरार रहेगा इससे, एंड बाल बहुत बहुत मजबूत होने वाले हैं। जो आपके फॉलिकल्स डेड हो चुके हैं, हेयर फॉलिकल्स अगर हेल्दी हैं तो hairgrowth होती है, हेयर फॉलिकल्स अगर बहुत ही ज़्यादा वीक है या डेड हो चुके हैं तो hairgrowth रुक जाती है और साथ ही साथ बाल भी नहीं लंबे होते हैं। तो डेड हेयर फॉलिकल्स में भी जान भरता है ये हेयर ऑयल। तो ज़रूर ज़रूर आपने इसको बनाना है। बहुत सिंपल इंग्रेडिएंट्स हैं, हमने कोई महंगे महंगे इंग्रेडिएंट्स नहीं लिए हैं। सिंपल इंग्रेडिएंट्स जो हमारे घर पर अवेलेबल हैं, जो हमारी किचन में अवेलेबल है, उन्हीं से ये हेयर ऑयल बनाएंगे और अपने बालों में लगाएंगे और बालों की जान बचाएंगे और बालों का गिरना रोकेंगे। तो इससे पहले कि आपको ये हेयर ऑयल के बारे में बताऊं, आपको थोड़े से डाइटरी चेंजेस भी करने हैं अगर आप हेयर फॉल सच में रोकना चाहते हो तो वो सुन लीजिए। डाइट भी हमारे बालों की हेल्थ में, हमारी स्किन की हेल्थ में बहुत इंपॉर्टेंट भूमिका अदा करती है। तो डाइट में क्या ऐसा लें कि हमारे बालों को वो स्टिमुलेशन दे और बाल जो है वो गिरना रुक जाए, hairgrowth बढ़ जाए। स्पेशली जो लोग कोविड से जूझ चुके हैं, और कोविड क्या करता है, आपके शरीर के प्रोटीन को ख़त्म कर देता है, ऑलमोस्ट ख़त्म कर देता है। तो प्रोटीन ही हमारे बालों का बिल्डिंग ब्लॉक है, जिसकी वजह से बहुत सारे लोगों के बाल गिर रहे हैं। और I think इतना हेयर फॉल दुनिया में कभी नहीं हुआ होगा जितना इन दिनों हो रहा है, because Covid के बहुत सारे रेपरकशंस हैं। तो क्या ले डाइट में जिससे वो प्रोटीन की भरपाई हो सके, जिससे कि हमारे बालों की हेल्थ वापस आ सके। तो फर्स्ट थिंग आपको लेना है करी पत्ता। करी पत्ता में इसेंशियल ऑयल होता है, साथ ही साथ बहुत सारे मिनरल्स होते हैं जो आपके बालों को हेल्थ देते हैं। तो अगर आपको बहुत ज़्यादा सिवियर हेयर फॉल हो रहा है तो करी पत्ता खाना शुरू कर दें। सुबह खाली पेट पाँच से सात पत्ते खा लें चबा करके, बहुत टेस्टी लगता है और इसके और भी बहुत सारे फ़ायदे हैं। अगर कड़ी पत्ता नहीं मिलता है आपको तो आप मेथी दाना चबा के खा सकते हैं। रात को एक कटोरी पानी में आधा चम्मच मेथी दाना और पाँच से छः दाने मुनक्के के या किशमिश के सोक करके रख दें और सुबह ये पानी पी लें। और इन दोनों चीज़ों को इकट्ठे चबा करके खाओगे तो मेथी दाना कड़वा भी नहीं लगेगा और ये आपके शरीर को मिनरल्स भी देगा और प्रोटीन भी देगा और आपके बालों की हेल्थ को तो बहुत अच्छा कर देगा। तीसरी चीज़ है अखरोट। If your hair fall is severe, मतलब ऐसे हाथ लगाते हो तो भी बाल टूट रहे हैं, तो अपनी डाइट में अखरोट भी शामिल करो। दो अखरोट भीगे हुए डेली खाओ। जैसे अगर आप मेथी दाना और किशमिश सुबह खा रहे हो तो अखरोट आप शाम को खा लो चार से पाँच बजे के करीब। और आंवला आजकल आ रहा है, आंवले को अपनी डाइट में शामिल करो। जो उड़द की दाल होती है आपके बालों के लिए बहुत अच्छी होती है, तो उसको अपनी डाइट में शामिल करो। साथ ही साथ भीगा हुआ चना या चने की सब्जी आप खाना शुरू कर दो। ये सब बहुत अच्छी सोर्सेज है प्रोटीन की, जो कि आपके बालों को बहुत बहुत अच्छी हेल्थ देंगी। और एक चीज़ मैं भूल गई, फ्लैक्स सीड्स। जी हाँ, ये आपकी स्किन के लिए, आपके बालों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अच्छा प्रोटीन देता है आपके बालों को, केराटिन के निर्माण में सहायक होता है, तो फ्लैक्स सीड्स को भी अपनी डाइट में शामिल करना। अब बात करते हैं इस हेयर ऑयल की, इसको कैसे बनाना है, कैसे यूज़ करना है, ध्यान से देखिएगा और इसी तरीके से आप बनाइएगा। बेस ऑयल की बात करें तो इसमें चार ऑप्शंस मैं आपको दे रही हूँ। आप ले सकते हैं एक कप तिल का तेल, आप ले सकते हैं एक कप ऑलिव ऑयल, आप ले सकते हैं एक कप नारियल का तेल, या फिर आप ले सकते हैं एक कप सरसों का तेल। इन चारों ऑयल्स में से जो भी ऑयल आपके पास है वो आप इसे बनाने में यूज कर सकते हैं। मैं यहाँ ले रही हूँ एक cup olive oil. Vitamin E से भरपूर होता है ऑलिव ऑयल और साथ ही साथ हमारे बालों के जड़ों को बहुत अच्छे से पोषण देता है। तो नेक्स्ट इंग्रेडिएंट जो हम इस पैन में ऐड करेंगे, वो ऐड करेंगे ये दो ग्रीन टी के बैग्स। जी हाँ, ग्रीन टी में ढेरों एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं जो कि आपके स्कैल्प को नरिश करते हैं। अगर कोई स्कैल्प इन्फेक्शन है जिसकी वजह से बाल गिर रहे हैं या बाल लंबे नहीं हो रहे हैं, तो वो स्कैल्प इन्फेक्शन आपका दूर करेगी ग्रीन टी। साथ ही साथ बालों को काला रखने के लिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है ग्रीन टी, और ग्रीन टी hairgrowth को बढ़ाती है, बहुत अच्छे से आपकी स्कैल्प को स्टिमुलेट करती है। तो दो ग्रीन टी के बैग्स मैंने लिए हैं और इनको मैं काट करके इनका जो मटेरियल है, जो ग्रीन टी है, वो मैं इस ऑयल में डाल रही हूँ। अच्छा, पूरे प्रोसेस में हमारे गैस का फ्लेम एकदम से सिम रहेगा, बिल्कुल भी हाई नहीं करना, मीडियम नहीं करना, एकदम से लो फ्लेम रहेगा। और ये आपने ध्यान रखना है क्योंकि तेज गैस पर अगर इस ऑयल को पकाओगे तो इसकी सारी प्रॉपर्टीज खत्म होने वाली हैं। सिर्फ आपको हल्का हल्का सा इन सब चीज़ों को जो हम इंग्रेडिएंट्स इनमें डालने वाले हैं उनको हल्का हल्का सा इसमें इन्फ्यूज़ करना है, उसके लिए हमें फ्लेम चाहिए, बस दैट्स इट। अगर आपके पास ग्रीन टी बैग नहीं है, लूज ग्रीन टी है, तो उसके आप दो चम्मच डालेंगे इसमें। अच्छा, ग्रीन टी वैसे तो आजकल सभी पीने लगे हैं बिकॉज हम लोग बहुत ज़्यादा फिटनेस फ्रीक होते जा रहे हैं। तो अगर ग्रीन टी नहीं है बाय चांस घर में तो आप इसकी जगह पर आठ से दस करी पत्ता ऐड कर सकते हो। करी पत्ता पीस लीजिएगा आप और फिर इसमें ऐड कीजिएगा, राइट। दूसरा इंग्रेडिएंट जो हम इसमें ऐड करेंगे वो है लौंग। छः से सात लौंग आप लोगे। लौंग आपके स्कैल्प में ब्लड सर्कुलेशन को इम्प्रूव करता है और जब स्कैल्प में ब्लड सर्कुलेशन होता है तो आपके बाल लंबे होते हैं, आपके बाल घने होते हैं, बालों का गिरना रुकता है। छः से सात लौंग लेंगे। मेक श्योर कि लौंग का ये जो ऊपर वाला फूल होता है जो राउंडेड फॉर्म में होता है ये इंटैक्ट हो, लकड़ी नीचे वाली के साथ साथ ऊपर फूल भी हो, तभी लौंग काम आएगा। तो लौंग को हम पीस लेंगे, हल्का हल्का दरदरा, बहुत ज़्यादा बारीक पाउडर भी नहीं करना, हल्का हल्का दरदरा कर लेंगे और फिर हम इसमें ऐड करेंगे। थर्ड इंग्रेडिएंट जो इस ऑयल में मैं ऐड करने वाली हूँ वो है जिंजर, यानी कि अदरक। अदरक आपके स्कैल्प को इतना पोषण देती है, इतना नरिशमेंट देती है कि आपके स्कैल्प में जितने भी डेड फॉलिकल्स हैं वो एक्टिवेट हो जाते हैं, एकदम से मतलब उनमें जान आ जाती है और वो अपना काम करना शुरू कर देते हैं, आपके बालों को पोषण देना शुरू कर देते हैं। साथ ही साथ अदरक डैंड्रफ को भी दूर करती है, साथ ही साथ अदरक हेडलाइस को भी दूर करती है, साथ ही साथ अदरक बालों के सफ़ेदी को जल्दी नहीं आने देती है, बालों को काला रखती है और घना बनाती है अदरक आपके बालों को। तो तकरीबन दो इंच अदरक का टुकड़ा मैंने लिया है, छील लेंगे, धो लेंगे और इसको भी मोटा-मोटा हम पीस लेंगे कुछ इस तरीके से और इसमें ऐड कर देंगे। फोर्थ इंग्रेडिएंट जो आप इस ऑयल में ऐड करोगे ना वो है मेथी दाना। मेथी दाना as I told you protein का भंडार है और बालों के लस्टर को बढ़ाने के लिए, बालों में जान फूंकने के लिए मेथी दाने का कमाल ही नहीं है। और इसमें सैपोनिन्स भी होते हैं, साथ ही साथ ये आपके बालों को चिकना बनाता है, मतलब एकदम आ, कहते हैं ना सॉफ्ट एंड शाइनी बनाता है। और स्प्लिट एंड्स अगर हो रखे हैं तो भी दूर करता है उनको। बाल घने करने के लिए मेथी दाना बहुत अच्छा है। तो यहाँ मैं एक चम्मच मेथी दाना ऐड कर रही हूँ। सारी चीज़ों को आपने इन्फ्यूज़ करना है एटलीस्ट एटलीस्ट दो मिनट के लिए। राइट आपने ये चार चीज़ें डाल दी, उसके बाद सिम ही गैस रहेगा और दो मिनट के लिए बस गैस चलाना है, उससे ज़्यादा नहीं जलाना है। दो मिनट के बाद गैस को बंद कर लेना है और इसको ठंडा होने देना है तकरीबन 20, 25, 30 मिनट के लिए। जब ये ऑयल ठंडा हो जाए इन सभी चीज़ों की प्रॉपर्टीज़ आपके ऑयल में आ गई हैं। ये देखिए कलर भी चेंज हो चुका है ऑयल का और बहुत प्यारी अमेजिंग सी स्मेल आ रही है। मतलब इसका अरोमा ही आपके स्ट्रेस को रिड्यूस करता है। हेडेक हो रहा है बहुत ज़्यादा सिर फट रहा है माइग्रेन की प्रॉब्लम है तो भी ये ऑयल लगाओगे ना अगर आप अपने स्कैल्प में तो आपका हेडेक दूर हो जाएगा। साथ ही साथ आपको बहुत ही कूल एंड कामिंग इफ़ेक्ट मिलेगा। नींद नहीं आती है तो भी ये ऑयल बहुत अच्छा है। मेमोरी को शार्पन करता है ये ऑयल साथ ही साथ आपके स्कैल्प को पोषण तो दे ही रहा है, बालों को तो लंबा घना कर ही रहा है। तो एक पंथ न जाने कितने काज करता है ये ऑयल। तो 20 से 25 मिनट के बाद जब ये ठंडा हो जाए तो हम इसे छान लेंगे और किसी कांच की बोतल में या कंटेनर में ही भर के रखना है। प्लास्टिक में इसको सेव नहीं करना है, आपने कांच के कंटेनर में ही स्टोर करके रखना है। तो ये ऑयल आपने बनाना है आज ही और इसे लगाना शुरू करना है अपने बालों में। बिलीव मी गाइस, एक बार इसे यूज़ करोगे तो बार बार यूज़ करोगे और आप कहोगे कि पूजा मुझे और कोई ऑयल लगाना ही नहीं है बिकॉज़ ये बहुत बहुत अच्छे से काम कर रहा है मेरे बालों पर। अच्छा, इसको men women of any age, मतलब किसी भी एज में आप लगा सकते हो, बच्चे हो बूढ़े हो कोई भी इसे लगा सकता है। कई बार बच्चों के बाल ना थिक नहीं होते हैं और बहुत सारे पेरेंट्स मुझे कमेंट करके बोलते हैं कि पूजा मेरे बेटे के या बेटी के बाल बहुत बहुत थिन है, मतलब हल्के बाल हैं, तो उनको कैसे घना बनाएं, तो ये ऑयल आप यूज़ कीजिए, इससे आपके बच्चों के बालों को घनापन मिलेगा, बाल बहुत अच्छे से बढ़ेंगे। कोई केमिकल नहीं है इसमें, कोई साइड इफेक्ट नहीं है। घर पर ये ऑयल बनाइए और बच्चों के बालों में लगाइए। लगाना कब है, इसे आप हेयर वॉश करने के दो तीन घंटे पहले लगा सकते हैं। स्कैल्प में लगाना है, अच्छे से मसाज करनी है और थोड़ा बहुत बालों के स्ट्रैंड्स में भी लगाना है। अगर आप इसके बाद स्टीम ले सकते हैं तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं ले सकते तो कोई बात नहीं। हॉट टॉवल स्टीम से क्या होता है, आपके ऑयल का इफेक्ट दुगना तिगना हो जाता है। तो हॉट टॉवल स्टीम ले लीजिए या फिर इसे एज इट इज़ रखिए, डेढ़ दो तीन घंटे के बाद आप हेयर वॉश कर सकते हैं। ओवरनाइट रखना चाहते हो तो और भी अच्छी बात है। कई लोग हैं जिनके पास मतलब शाम को तो टाइम होता नहीं, सुबह जल्दी जल्दी में ऑयल लगाते हैं और उसके बाद हेयर वॉश कर लेते हैं। तो रात को ऑयलिंग करके सो सकते हो तो बहुत अच्छी बात है, उससे अच्छी बात कोई हो ही नहीं सकती है। नहीं तो दो घंटे का टाइम तो मिनिमम आपको इसको देना ही है बालों में, तभी आपके बालों में अच्छे से वर्क कर पाएगा। बहुत सारे लोग होते हैं बस ऐसे ऐसे बालों में ऑयल थप्पा और छोड़ दिया, तो ऐसे नहीं करना। प्लीज़ अपनी स्कैल्प को ऑयल पिलाइए, बिकॉज यही वो जगह है जहाँ से आपके बालों की जड़ों को पोषण मिलता है। तो यहाँ आपने ऑयल देना है। और एक बहुत ही अच्छा एक्यूप्रेशर पॉइंट है जो मैं हर बार बताती हूँ, I am sure बहुत सारे लोगों को पता भी होगा कि आपको अपने स्कैल्प के जस्ट सबसे ऊपर वाले भाग पर, क्राउन एरिया पर, यहाँ पर स्टिमुलेशन देना है। जब भी आप ऑयल मसाज करें, जब भी आप शैम्पू करें, जब भी आप कंडीशन करें या कोई टोनर लगा रहे हैं सिर में या सीरम लगा रहे हैं, यहाँ अगर आप सिर के बिल्कुल चोटी में ऊपर क्राउन एरिया पर, यहाँ पर अगर आप एक से दो मिनट के लिए भी इस तरह से फिंगर से हल्का हल्का स्टिमुलेशन देंगे, ये बहुत अच्छा एक्यूप्रेशर पॉइंट है hairgrowth को बढ़ाने के लिए और हेयर फॉल को रोकने के लिए। साथ ही साथ इससे स्ट्रेस भी दूर होता है। तो इस एरिया को स्टिमुलेशन आपने देना है। साथ ही साथ third eye chakra is also very very good acupressure point to stimulate hair growth, to reduce stress and tension and to balance your hormones. तो ये दो एक्यूप्रेशर मैंने बताए हैं आपको, एक ये है और एक ये है। यहाँ स्टिमुलेशन दीजिए, राउंड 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 इस तरह से क्लॉकवाइज एंड एंटी क्लॉकवाइज घुमा सकते हैं आप, या फिर दबाइए और छोड़िए, दबाइए और छोड़िए, इस तरह से आप प्रेशर देंगे हल्का हल्का। तो ये ऑयल यूज कीजिए, साथ ही साथ एक्यूप्रेशर पॉइंट्स दबाइए। और जो मैंने आपको डाइटरी चेंजेस करने को बोला है, जो चीज़ें बताई हैं कि डाइट में आपको लेनी चाहिए, उनको ज़रूर अपनी डाइट में शामिल कीजिए, स्ट्रेस बिल्कुल मत कीजिए। और फिर देखिएगा आपके बालों के बढ़ने को कोई रोक नहीं सकता है, आपकी hairgrowth होगी ही होगी, आपके बाल कभी नहीं गिरेंगे, ये मेरा वादा है। ट्राई कीजिएगा, रिजल्ट्स तो आने ही हैं। ये था आज का video. उम्मीद करती हूँ video आपको पसंद आया होगा। video को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल बनता है, बिकॉज बहुत बहुत अमेजिंग कंटेंट मैं आगे भी आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। और एक बात, अगर आप मेरे चैनल के special updates जानना चाहते हैं या फिर giveaway contest जो कि मार्च के महीने में होने वाला है उसमें participate करना चाहते हैं, तो प्लीज़ एक फॉर्म का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, उस फॉर्म को भेज दीजिए मेरे पास भर करके, एंड हो सकता है कि अगले giveaway के विनर आप ही हो। आज का video यहीं ख़त्म करती हूँ और कल मिलूंगी आपसे एक अमेजिंग से video के साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा, खुश रहिएगा, खुशियाँ बांटिएगा, बिकॉज खुशियाँ बांटने से ही बढ़ती हैं, सुकून खुशी बांटने से ही मिलता है। Bye bye.